आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी धनिए की चटनी की ऐसी रेसिपी जिसे आप पराठे के साथ या फिर किसी भी स्नैक्स के साथ खा सकते हैं। ये उस पराठे का और स्नैक का टेस्ट चार गुना बढ़ा देगी। साथ ही साथ आप इसे एक हफ्ते तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मिक्सर का जार ले लेंगे और उसमें डाल देंगे हम फ्रेश धनिया। धनिया को मैंने अच्छे से वॉश करके और डंठल सहित ही कट कर लिया है। तो आप चाहें तो थोड़ी सी इसमें पुदीना की पत्ती भी ऐड कर सकते हैं या फिर सिर्फ धनिया से भी इसे बना सकते हैं। यहाँ पे दो चम्मच के करीब मैंने ले ली है रोस्टेड चना दाल, साथ ही डाला है आधा चम्मच जीरा और इसी के साथ में हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। इसके साथ में आप यहाँ पे जैसे हाफ जो है ये नॉर्मल नमक और हाफ आप यहाँ पे काला नमक भी ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे दही। लगभग दो चम्मच के करीब यहाँ पे मैंने दही ऐड कर दिया है। अगर आपके पास दही ना हो तो आप नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं या फिर दही और नींबू का रस दोनों साथ में भी ऐड कर सकते हैं। आठ से दस मैंने लहसुन की कली ऐड कर दी है, इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। साथ ही साथ मैंने सात आठ जो है हरी मिर्च इसमें ऐड कर दी है। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और अच्छे से हम पीस लेंगे। देख सकते हैं पीस कर चटनी बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गई है। इस चटनी को निकाल कर आप एयर टाइट कंटेनर में पैक करके और फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही झटपट भी बन जाती है। तो वीडियो पसंद आई हो लाइक ज़रूर कर देना। Thank you for watching.